इस्राइल हमास युद के बीच राफा में इस्राइली सेना को जटके पे जटके लग रहे हैं। इस्राइली सेना अपनी तरफ से भी लगातार हमास को तगड़ी चोट देने का दावा कर रही है। इस्राइली सेना पर एक बहुत बड़ा हमला किया है। अलकुज का कहना है कि उसने शबोरा, यिबना और तलल सुल्तान में आईडी विस्फोटक बिच्छा कर इस्राइली सेनिकों के टैंकों पर हमले किये हैं। अलकुज के अबु हम्जा का कहना है कि अलकुज के लड़ा के गाजा के अलग-अलग इलाकों में अभी भी अपनी पकड मजबूत बनाए हुए हैं। और हमास के इनी हमलों को देखते हुए आईडी अफ ने ऐलान किया था कि वो अलशोजया कैम्प में अपने सभी हमलों को धगित कर रहे हैं। क्योंकि इस इलाके में हमास के लड़ा के लगातार इस्राइली सेनिकों पर कहर बर पा रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ अलकुज ब्रिगेड का कहना है कि उसके लड़ाकों ने अलशोजया कैम्प में आईडी अफ की चौकियों पर ताबर तोड तरीके से मोटर गोलों से फाइरिंग की है। और इन हमलों के बीच अलकुज ब्रिगेड ने राफा के तकद्दुम एक्सिस का एक वीडियो भी जारी किया है जो दक्षुनी गाजा में स्थित है। यहाँ पर अलकुज के लड़ाकों ने आईडी अफ के जवानों को स्नाइपर ओपरेशन में धेर करने का दावा किया है। आईडी अफ का एक जवान भागने की कोशिश करता है और इधर से हमास का लड़ाका उस पर फायर कर देता है और तब ही आईडी अफ का वो जवान जमीन पर गिर पड़ता है। इडियों में साब दिख रहा है कि जमीन में बनी एक सुरंग में हमास का लड़ाका छिपा बैठा होता है। और वो एक रॉकेट लॉंचर लेकर सुरंग से बाहर आता है और सामने खड़े आईडी अफ के एक टैंक पर रॉकेट फायर कर देता है। और फायर के तुरंट बाद टैंक में जोरदार ब्लास्ट होता है। इसके बाद एक लड़ाका हर्याली के बीच छिप कर दूर खड़े आईडी अफ के वाहनों पर रॉकेट लॉंचर फायर कर देता है जिसमें बहुत बड़ा धमाका होता है। और इसके बाद वीडियो में दूर खड़ा आईडी अफ का एक जवान एक बिल्डिंग की खिड़की में नज़र आता है जिस पर अलकासिम का लड़ाका पहले तो घात लगाता है और फिर उस पर फायरिंग कर देता है। इसके बाद इस बिल्डिंग में अचानक आग लग जाती है और आग की उची उची लपटे खिड़की से बाहर निकलने लगती हैं।